नमस्कार दोस्तों, Ro filter support में आपका स्वागत है। दोस्तों आपके सामने एक water purifier है दोस्तों, ये देखिए। तो इस water purifier को मैं क्यों लेकर आया हूँ और इसके बारे में आपको क्यों जानकारी बता रहा हूँ, क्योंकि एक मुझे कमेंट आया था कि अगर आपने water purifier की जो टैंक है, ये जो नीचे टैंक दिख रही है, ये देखिए आपको दिखाता हूँ। तो ये जो नीचे वाली टैंक है ना, ये अगर ये टैंक भर जाती है तो अपना water purifier auto में बंद नहीं होता है, क्योंकि ये टैंक भरने के बाद ऑटो में कट ऑफ होना चाहिए, बंद होना चाहिए water purifier. तो ये जो water purifier है तो ये बंद नहीं होता है, तो क्या करना चाहिए, किस तरह से चेक करना चाहिए। तो एक भाई का मुझे बार बार कमेंट आ रहा है, पिछले एक दो महीने से कमेंट आ रहा है, लेकिन एक ऐसा वीडियो मैं लाइव नहीं दिखा पा रहा हूँ, क्योंकि अगर ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट होता है मार्केट में, हम रिपेयरिंग के लिए हर रोज़ जाते रहते हैं ना, तो अगर ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट होता है तभी हम दिखा पाते हैं। लेकिन ऐसा प्रॉब्लम मुझे इस चार पाँच महीने में तो नहीं मिला, इसलिए मुझे खुद एक water purifier लेके आना पड़ा और उसके ऊपर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको चेक करना है और उसकी संभावनाएं क्या-क्या हो सकती है कि क्यों नहीं ऑटो में बंद हो रहा है। तो ये आपको मैं आज बताऊंगा ताकि आपको हेल्प हो जाएगा और आपका जो मेन उद्देश्य है वो भी आपका क्लियर हो जाएगा, आपको इसका जो सॉल्यूशन है वो मिल जाएगा। आपके सामने जो water purifier है ये देखिए, तो इसको अच्छी तरह से मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से आपके water purifier का भी प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं और किस तरह से आपनी जो टैंक है ये भरने के बाद water purifier अगर बंद नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं बंद हो रहा है, तो ये आज मैं आपको बताऊँ। आपका टैंक भरने के बाद अगर water purifier बंद नहीं होता है तो सबसे पहले आपको यहाँ आना है। ये फ्लोट स्विच है दोस्तों, ये ध्यान में रखिए। इसका ही काम होता है कि अपना water purifier भरने के बाद ऑटो में कट ऑफ होना चाहिए। दोस्तों मैं मान के चलता हूँ कि ये जो फ्लोट स्विच का कनेक्शन है, ये जो ऊपर वाली वायर और नीचे वाली वायर, तो ये प्रॉपर तरीके से वर्क कर रही है। अगर वर्क नहीं कर रही तो water purifier चालू ही नहीं होगा ना। अगर water purifier चालू होता है और ऑटो में बंद नहीं होता है, इसका मतलब यहाँ करंट है, यहाँ करंट है, तो ये बताने की आपको ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, अपना जो water purifier है तो ये बंद नहीं होता है, तो आपको देखना है कि यहाँ एक ये देखिए स्विच होता है, ये देखिए आपको एक दिखाता हूँ, स्विच की तरह ही होता है। ये देखिए, ये खोलता हूँ और यहाँ देखिए ये जो काला वाला है ना, ये ये देखिए, ये देखिए, तो ये ये जो आपको काला वाला दिख रहा है, देखिए अंदर एक बटन की तरह दिख रहा है, तो इसका काम क्या होता है दोस्तों, यही वर्क करता है। ये देखिए इसका काम क्या है, अपने water purifier को बंद और चालू करना। इसके लिए ये देखिए एक अंदर से यहाँ देखिए एक रॉड आता है, ये देखिए इस टाइप का, ये देखिए अपना जो water purifier भरता है ना, तो ये ऊपर आता है, ये ऊपर आता है और इसको टच करता है। किसको, यहाँ जो आपको दिख रहा है ये, तो इसको टच करता है। किस तरह से, ये देखिए इस तरह से अंदर से आपको दिखाता हूँ, ऐसे टच करता है, ऊपर धकेलता है ऐसा इसको, ये देखिए ऐसा ऊपर धकेलता है, आवाज़ देखिए, तो ये अगर ऊपर ऐसा धक्का मारता है ये तो अंदर से कनेक्शन कट हो जाता है। यहाँ की ये जो अपना माइक्रो स्विच है ना, तो इसका कनेक्शन कट हो जाता है। आपको दिखाता हूँ मैं, खोल के भी दिखाता हूँ। ये देखिए, ये अच्छी तरह से क्यों बता रहा हूँ आपको, ताकि आपको समझ में आए कि इसका जो पूरा सिस्टम है ना, तो ये समझ में आए। मैं आपको दो तीन मिनट में भी बता सकता हूँ कि आपको क्या करना चाहिए, लेकिन ऐसा बता के कुछ फ़ायदा नहीं है। आपको पूरा की पूरा क्लियर होना चाहिए, जो कंसर्न है ना, तो ये पूरा की पूरा क्लियर होना चाहिए कि इसका आखिर में काम क्या है। ये देखिए, इसको खोल देता हूँ मैं, ये साइड में कर देता हूँ इधर, और यहाँ से ये देखिए, यहाँ से इसको खोलने के लिए जगह होती है। देखिए यहाँ से तो हाँ, ये देखिए निकल गया, इस तरह से ये निकल गया। ऊपर का ढक्कन मैंने निकाल दिया, ये देखिए ऊपर का ढक्कन निकल दिया, ऊपर का ढक्कन निकाल दिया तो आपको समझने में आसान हो जाएगा। ये देखिए, ये होता है यहाँ, हाँ कहाँ होता है ये, यहाँ होता है। और ये जब अंदर का ये जो रॉड है ना, ये प्लास्टिक वाला, ये देखिए, ये दिख रहा है आपको, तो ये ऊपर आता है तो इसको धक्का मारता है, ये ब्लैक वाले को। ब्लैक वाले को जब धक्का मारेगा ना तो क्या हो जाएगा देखिए, तो ये ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा तो ये देखिए यहाँ से कनेक्शन कट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ, यहाँ आपको दिख रहा है, यहाँ से कनेक्शन कट हो जाएगा। हमारा जो कनेक्शन है मतलब करंट है, तो कहाँ से आएगा, एक तो यहाँ से आएगा, नहीं तो यहाँ से आएगा। अगर यहाँ से आएगा तो यहाँ कट हो जाएगा, water purifier बंद हो जाएगा। अगर यहाँ से आएगा तो कट हो जाएगा, अपना water purifier बंद हो जाएगा। मतलब कहाँ कहीं से भी आ सकता है, यहाँ भी आ सकता है, यहाँ भी आ सकता है, इसका कोई उल्टा सीधा नहीं होता है। तो ये देखिए छोड़ देता हूँ मैं, ये जुड़ गया, जुड़ गया मतलब अपना water purifier चालू हो गया। water purifier को समझ में आने लगा कि अपना जो टैंक है तो ये खाली हो गया, इसलिए नीचे चला गया, ये नीचे जाता है। अंदर बॉल होता है ना इसके अंदर, वो दिखाता हूँ, अंदर एक बॉल है, ये देखिए पीछे स्क्रू लगे हैं, तो ये स्क्रू खोल देता हूँ ताकि आपको समझाने में आसान हो जाएगा। दोस्तों ये वीडियो पूरा देख लीजिएगा ताकि आपको समझ में आए कि आखिर में ये प्रॉब्लम क्या है। आपको ज़िंदगी में दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर ये वीडियो देखोगे ना, क्योंकि मैं पूरी तरह से विस्तृत तरीके से आपको बता रहा हूँ। तो ये देखिए, इसको थोड़ा उठा लेता हूँ मैं और ये देखिए ऐसा कर देता हूँ। ये जो बॉल है ना, ये ये पानी, ये जब यहाँ ऊपर आता है तो पानी की वजह से और पानी की दबाव की वजह से क्या होता है, ये ये ऊपर जाता है, ऐसा ऐसा ऊपर जाता है। अब जब ऊपर जाता है ना तो ये देखिए यहाँ, यहाँ दिख रहा है आपको, ये ये जो रॉड दिख रहा है ये ऊपर आता है, ये मैं छोड़ देता हूँ, ये देखिए तो ये अंदर जाएगा, ये देखिए अंदर जाएगा। ये जो ऊपर कर देता हूँ मैं बॉल, ये देखिए नीचे से ऊपर कर देता हूँ तो ये ऊपर आ जाता है। ये ऊपर आ जाता है तो इसके ऊपर दबाव बढ़ जाता है, इस ब्लैक वाले आ, जो आपको बटन दिख रहा है ब्लैक वाला ये, तो इसके ऊपर दबाव बढ़ जाता है और ये ऊपर खींच देता है इसे, तो यहाँ से कट ऑफ हो जाता है। तो सबसे पहले मान के चलते हैं कि इसके अंदर का ये जो पूरा कनेक्शन है ये ओके है और आपका ये जो रॉड है तो ये प्रॉपर वर्किंग नहीं कर रहा है। ये देखिए इस तरह से ये प्रॉपर वर्किंग नहीं कर रहा है। आपको अच्छी तरह से सेट करना है ये कि पानी की दबाव से, या फिर आपको मैन्युअली मैन्युअली ऐसे चेक करना है कि वो क्या काम कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। तो ये फिर से एक, एक बार लगा देता हूँ, ये किधर गया, तो ये देखिए इस तरह से ये लगा देता हूँ, इस तरह से ये लग गया। और इसके बाद ये जो अपना सॉकेट है तो इसको इस तरह से यहाँ लगाना है। इसके स्क्रू ये देखिए इधर ही है, ये स्क्रू लगा देता हूँ यहाँ, इस तरह से लगाना है। ये स्क्रू जैसे खोला था वैसे ही लगाना है, बाकी कुछ इसमें डिफ़िकल्ट नहीं है। और ये स्क्रू गायब हो गया, ये देखिए अंदर है यहाँ है, तो इसको भी इस तरह से लगाना है। देखिए जैसे खोला था वैसे लगा दिया इसको। और इसके बाद इसके ऊपर सिर्फ प्रेस करना है, देखिए लग गया। हम्म? तो ये लग गया। तो आपको ये टेढ़ा करना है। टेढ़ा करने के बाद ये जो अंदर का ये नीचे का बॉल है ना, इसको ऊपर करना है। आवाज़ आनी चाहिए ऊपर, ये देखिए आवाज़ आती है। हाँ, नज़दीक से आपको ये देखिए माइक यहाँ लगा देता हूँ मैं, और यहाँ देखिए आप ये जो आवाज़ आ रही है ना कटकट की, इसका मतलब ये है कि ये प्रॉपर वर्किंग कर रहा है। आपको ये जो बॉल है तो ये सही तरीके से सेट करना है, अपने पानी की दबाव की वजह से ऊपर आना चाहिए, या फिर इसमें कुछ डिफेक्ट वगैरह है क्या देखना है। अगर ये टूटा फूटा है तो इसमें पानी भर जाता है तो ऊपर आएगा ही नहीं। तो ये ओके होना चाहिए और इस तरह से वर्क करना चाहिए। अगर इस तरह से ये वर्क करता है तो ये अपना water purifier auto में बंद हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर नहीं है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, पुराने तो लाइक कीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं तब तक के लिए थैंक यू.